आज हम लोग इस वीडियो में टॉप बाज भड़ी वेकेंसी को जानने वाले हैं ठीक है तो फहला वेकेंसी निकल लगारा रहा फ्रेंट्स पर देखेंस अब बात करते हैं आगे बढते हैं इस लिमिट की बात करें तो एस लिमिट की जो सिमारा के लिए फ्रेंट्स चाहिए एक्स्ट फीमें एक्सें पीएस के लिए नौफीस और के लिए दूस्ट पर श्रुप्य इंट्रव्यू डेट है इस पर जाकर आप और अवेदन कर सकते हैं अगरानी वेकेंसी निकाल कर आप अजाद नेशनल इस्टिटीज आफ टेक्नलोजी की तरब से इसमें डीटेल हम लोग देखते हैं ठीक है तो आप यहां से पर सकते हैं नेम पोस्ट के बात लिए तो आसिस्टन प्रोफेसर के ल अगरेजिएशन पोस्ट ग्रेजिएशन इक्वेलेंट इन रिलेवेंट डिस्टिप्रीन एंड पीएज लिमिट एस पर यूजी सी रूल ठीक है रूल को पड़ी जागा उसमें एज लिमिट दिया गया है आगे देखते हैं अप्रिकेशन फिस के बात के लिए बारा सु र फिसर के लिए टोटल नमबर वेकंसी सथाइस पोस्ट है ठीक है आगे देखते हैं डिस्टिप्लिन मेडिसीन एथिस्या सरजयरी ठीक है तो आप डूडियो को रोकर यहां से यहां तक दख लिए जागा एजएगा एजविकेशन की बात करें तो एमडियो और इस पर जाकर आप डिटेल जान सकते हैं आगले वेकंसी इंडिया इंस्टिटीट आफ टेक्नलोजी आयाटी धनबाद नेमो पोस्ट के बात करें तो जुनियर असिस्टेंट के लिए है ठीक है ठीक है टोटल नमबर वेकंसी 73 पोस्ट है एजुकेशन क्वालिफिकेशन के ग्रेजिवेशन विफ पचास परसेंट मार्क डिपलोमा इन पैसी के मिल्प्रीकेशन एलटापिश इंग्लिस इंग्लिष इंग्लिष वित धुट चारीस वर्ट पर मिल्ट ठीक है ए और हिंदी विद्ट पैंतीस वर्ट पर मिल्ट एजमिट के बाद रहों तो मैक्सम थि डिटेल जान सकते हैं ठीक है आगे देखते हैं अगला वेकेंसी फिर्ट्स पावर ग्रिट को रप्रेशन ऑफ लिलिम्टेट की तरफ से नेमो पोस्ट के बात करें तो डिप्लेमा ट्रेनी होना चाहिए आगे देखते हैं टोटल लंबर वेकेंसी 26 पोस्ट है डिस्सीप्लिन इलेक्ट्रिकल सिविल ठीक है एजुकेशन क्वालिफेक्शन ने बात करें तो डिप्लोमा इने रिलिवेंट एज लिमिट मैक्सिम 27 एप्रिकेशन फिस्ट पीडेल डी एक्स एसम के लिए 9 फिस है तो अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो चैनल को क्या करना आपको सब्स एपर लेक झाँ